एक्टर इन्बॉर्न होता है उसमें यह टालेंट या नहीं होता आइटिंक एक बहुत ही इंट्रिस्टिंग सवाल है और आम तोर पे इसकुशन्स बहुत होती है तो हाँ मैं उन लोगों में से हूँ जो यह बिलीव करते हैं कि जिस तरह लास आला ने हर किसी को कोई ना कोई दिया होता है कुछ करने का जिस तरह पेंटर्स होते हैं मुझे लगता है या वह पेंटर्स होते हैं या नहीं होते तो गाने वाला या गाने वाला होता है या नहीं होता उसी तरह एक्टर्स होते हैं या नहीं होता हां कुछ बहुत से लोग शायद ऐसे हो कि जिनमें वह सल प्राइयत मौझूद है कि वो अच्छी एक्टिंग कर सकते हैं अब वो एक खास मीडियम में भी बिलॉंग करते हैं और फिर जब वो उस मीडियम से दूसरे मीडियम में स्विच करते हैं तो हो सकता है कि वहां पर उनकी वाली क्राफ्ट शायद उतनी ब्राइटली नजर ना फर एक्जांपल एक थिअटर में काम करने वाला अक्टर है कि भिल्कूल फर्क तरह की में रिनेग की ब्राइनिक की आप प्रेंटिंग जिलिगत शेके सब्सक्रान paint कैसे mix करना है colors कैसे तो उसकी technique आप सीख तो सकते हैं लेकिन आप एक अच्छे painter या एक अजीम painter तभी बन सकते हैं जब तक आप में वो talent मौझूद होता है इसी तरह theater से काम करने वाला बंदा जरूरी नहीं television पे भी आके बहुत अच्छी acting कर सके फिर television पे काम करने वाला जरूरी नहीं film पे या रीडियो में जाके भी उतना ही अच्छा काम कर सके बहुत से लोग ऐसे हैं जिनकी जो body structure या उनकी जो parents है उनका जो चेहरा है वो screen के लि नहीं भी होती मगर वो TV के अच्छे actors होते हैं तो as a director I believe के हर actor की एक अपनी qualities होती है हां हम कुछ ऐसे जमाने से भी गुजर रहे हैं जहां काम चुंकि इसकदर फैल रहा है तो शायद बहुत सैसे लोग जिनको सिर्फ शायद शौक है या उनको लगता है कि वो acting कर सकते हैं but I think सबसे बड़ा test वही होता है कि एक project दो project करने के बाद उसकी range का talent का सबसे बड़ा test जो है वो उस चीज़ का final product होता है तो definitely I think actor को आप TV के हवाले से कर मैं बात करूँ हाँ आप उसको technically ग्रूम कर सकते हैं इसकी technique है मतलब मुझे अप camera में देख के इस वक बात करनी है तो वो मैं किसी actor को बता सकता हूँ कि यहां देखेंगे आप technicalities होती है और लाइटें लगी हुई है या आपका एक चलने का आपको mark कर दिया जाता है कि भी आपके साथ साथ camera move कर रहा है तो आपने camera से इतने distance पे रहना है इस तरह की चीज़ें कि technically तो आप उसको सिखा सकते हैं कुछ actors इसको बहुत अच्छा follow भी कर सकते हैं मगर वो जो एक natural spark of acting है वो जो timing होती है या जिस तरह मौसीकी में एक rhythm होत करता वो rhythm आप में मौजूद होना बहुत जरूरी है